तो ये doctor K C Sinha eight class का 8.2 है। इससे पहले वाले पार्ट में हम लोगों ने सत्रह तक क्वेश्चन देखा था। तो क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले अगर चैनल पर नए तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। वीडियो लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा ताकि ये वीडियो आपको दोस्तों तक पहुंच जाए और उससे भी इसका लाभ हो। और नीचे डिस्क्रिप्शन में सभी playlist का लिंक और साथ में टेलीग्राम का लिंक भी दिया होगा, वहाँ पे ज्वाइन कर ले ताकि पीडीएफ इसका आसानी से अवेलेबल हो जाए। और इस पर कोई ऐड दिखे तो जो उसको प्लीज़ स्किप ना करें। तो यहाँ पे देख, पहला मैं आपका क्वेश्चन कर रहा है, अगर आपको किसी संख्या से एक बटा दो घटाने, किसी संख्या से तो पता नहीं वो संख्या को हम लोग एक्स मानेंगे तो वो संख्या एक्स हो गया, तो किसी संख्या से अर्थात एक्स में से एक बटा दो घटाने और जो परिणाम मिलेगा यानी घटाने के बाद जो परिणाम आएगा एक्स माइनस एक बटे दो करने पर जो हमको मिलेगा ना, उस परिणाम को एक बटे दो से गुना कर देंगे अगर, तो हमें एक बटे आठ प्राप्त होता है, ऐसा बोल रहा है। ठीक है, यानी ये जो माइनस में एक बटा दो करेंगे तो ये जो करने के बाद जो आएगा उसमें एक बटे दो से गुना करेंगे, इसलिए हम यहाँ पे घेर दिए। ठीक है, क्योंकि ये जब भी कैलकुलेशन होने के बाद जो भी आएगा उसमें एक बटे दो से गुना करेंगे तो हमें एक बटे आठ मिलेगा, ऐसा बोल रहा है। तो प्रश्न में ऐसा ही बोल रहा है, तो हम लोग माना कि वह संख्या एक्स है जिसमें हम लोग एक बटे दो घटाएंगे। तो यहाँ पे प्रश्न से यही होगा कि वह संख्या एक्स है जिसमें से एक बटे दो घटाएंगे तो जो ये घटाने के बाद जो भी आएगा उसमें हम लोग एक बटे दो से गुना करेंगे तो हमें एक बटे आठ मिलेगा। ठीक है, ऐसा हो गया, ये इक्वेशन बन गया। अब हमें x का वैल्यू निकालना होगा ताकि हमें संख्या पता चल जाए। तो सबसे पहले ये इधर इंटू में है ना, टोटल इंटू में है, या नीचे वाला को हम देखें तो इधर ये भागा में, क्योंकि नीचे का मतलब तो भागा ही होता है, ये भागा में उधर जाएगा तो इंटू में हो जाएगा। ठीक है, ये इधर जाएगा तो इंटू में हो जाएगा, जैसे कि यहाँ पे देख रहे टू इधर आया इंटू में हो गया, और ऊपर में एक बचा तो एक का तो कोई वैल्यू ही नहीं है, यहाँ पे एक बचा तो एक इसमें किसी में भी गुना होगा तो इतना ही रहेगा, तो एक को एक का कोई वैल्यू नहीं, उसको हमने इग्नोर किया। ठीक है, अब दो इधर था इधर आ गया इंटू में, अब यहाँ पे बचा x minus one by two, इधर तो आप इसको काट भी सकते हैं, वरना यहाँ पे दो ऊपर में एक से गुना होकर दो बटे आठ यहाँ पे बन गया, आप चाहे तो दो चौआठ ऐसे काट भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे माइनस एक बटे टू है इधर, इधर हम इसको चूँकि एक्स का वैल्यू निकालना तो इधर एक्स ही रहने देंगे और बाकी सभी को इधर लाए, तो माइनस एक बटे दो इधर तो इधर आया प्लस में हो गया। अब यहाँ पे दो बटे आठ है, इसको हमने एक बटे चार कर दिया, दो चौ आठ यानी एक बटे चार तो यहाँ भी कर देता तो हो जाता। ठीक है, तो एक बटे चार हो गया और इधर एक बटे दो है, एक चार दो चार का एलसीएम चार ही होता है, और चार में चार से डिवाइड करेंगे एक, तो एक में एक से इंटू करेंगे इतना ही, दो दूनी चार तो दो एकम दो, यानी ऊपर में जोड़ेंगे दो वन थ्री हो जाएगा तीन और नीचे में चार, तो तीन बटे चार एक्स का वैल्यू हो जाएगा, तब वह संख्या तीन बटे चार होगा।
सेकंड नंबर क्वेश्चन में आपका कह रहा है कि परिमेय संख्या इतना के दुगने में, अर्थात इसका दुगना मतलब तीन बटे सात है, माइनस सात बटे तीन है, तो इसका दुगना में हम लोग क्या जोड़ें, मतलब क्या जोड़ें, तो एक्स मान लेंगे उसको कि एक्स जोड़ दें, ठीक है, मतलब क्या जोड़ें जिससे हमको तीन बटे सात प्राप्त हो जाए। तो क्या जोड़ क्या जोड़ेंगे, तो हम लोग यहाँ पे एक्स मान लिया उसको कि सपोज एक्स जोड़ेंगे तो तीन बटे सात मिलेगा। तो इस एक्स का वैल्यू निकालना, ये इक्वेशन बना, एक्स का वैल्यू निकालना है तो हम आसानी से निकाल पाएंगे। माना कि वह संख्या एक्स है, ठीक है, वह संख्या एक्स है जिसको जोड़ेंगे तो उसको हम लोग एक्स मान लिए। तो प्रश्न से यही बोल रहा है कि माइनस तीन बटे सात के दुगना, दुगना में, तो इसको दुगना करने पर हम लोग क्या जोड़ें तो हमें तीन बटे सात प्राप्त होगा, अर्थात इक्वल में तीन बटे सात। तो ये इक्वेशन बनाना काफ़ी आसान है। अब इस इसको बनने के बाद यहाँ पे आपका एक्स का वैल्यू निकालना, तो यहाँ पे देखिए सात दूनी चौदह और बटे में तीन, माइनस में था तो माइनस में, इधर प्लस में एक्स है तो एक्स। अब इधर कुछ नहीं तो एक है, इधर चाहे तो आप एक तीन के एलसीएम लेकर भी बना सकते हैं, लेकिन हमने डायरेक्ट इधर ये माइनस में इधर आएगा तो प्लस में, इधर सिर्फ एक्स बचेगा और इधर जो भी कैलकुलेशन करके आएगा वो एक्स का वैल्यू होगा। तो यहाँ पे हमने उसी प्रकार से किया, तो ये चौदह बटे तीन प्लस में आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे चौदह बटे तीन प्लस में आने के बाद में यहाँ पे सात और तीन का एलसीएम लेंगे तो आपका सत्य इक्कीस होता है। तो इक्कीस एलसीएम लेंगे तो यहाँ पे देख रहे हैं इक्कीस एलसीएम लिया हुआ है और यहाँ पे इक्कीस एलसीएम तो आ गया है, तो सत्य इक्कीस तो तीन तीन नौ, ठीक है। और फिर उधर तीन सत्य इक्कीस वहाँ पे तो चौदह सत्य अंठानवे होता है, तो चौदह सत्य अंठानवे लिखा हुआ, अंठानवे और प्लस नाइन को हम लोग अगर जोड़ेंगे तो एक सौ सात आता है, ठीक है। यहाँ पे देख रहे हैं अंठानवे प्लस तो एक सौ सात हो गया और नीचे में इक्कीस, तो ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे तीसरा नंबर क्वेश्चन में, तो इसमें बोल रहा है कि दो संख्याओं का योग पंचानवे है, यदि एक एक संख्या जो है दूसरे संख्या से पंद्रह अधिक है, दूसरे संख्या से पंद्रह अधिक है एक संख्या उसमें से, तो हम लोग क्या मानेंगे, तो हम लोग दूसरा संख्या को मानेंगे तो ही पता चलेगा, क्योंकि दूसरा संख्या से वो पंद्रह अधिक है, मतलब दूसरा अगर एक्स होगा तो वो वाला संख्या एक्स प्लस पंद्रह होगा, क्योंकि वो दूसरा संख्या से पंद्रह अधिक है। तो ये हमें संख्या इस प्रकार से पता होगा, पहला ये तो दूसरा ये, ठीक है, यानी एक संख्या दूसरी संख्या से पंद्रह अधिक है, तो ये दूसरी हमने एक्स माना, ठीक है ना, दूसरी ये और पहला ये हो जाएगा। तो दोनों संख्याएं ज्ञात करना है, तो हमें यहाँ पे दिया भी है प्रश्न से कि दो संख्याओं का योग पंचानवे, मतलब ये दोनों को जोड़ेंगे तो पंचानवे आएगा। तो उसी प्रकार से हम लेंगे यहाँ पे माना कि दूसरी संख्या एक्स, क्योंकि दूसरी संख्या से पंद्रह अधिक है वो वाला पहला, तो पहली संख्या हो जाएगा एक्स प्लस पंद्रह। प्रश्न में आपका बोल रहा है कि दोनों संख्याओं का योग पंचानवे है, तो प्रश्न से दोनों संख्या अर्थात इस दोनों को अर्थात एक्स प्लस पंद्रह एक संख्या हुआ और एक एक्स हुआ, दोनों को ऐड करेंगे तो पंचानवे इक्वल में होता है, ये इक्वेशन बना। अब हमें एक्स का वैल्यू निकालना है, तो एक्स एक्स टू एक्स हो जाएगा, पंद्रह इधर प्लस में इधर है तो माइनस में हो गया, पंद्रह घटाएंगे तो इधर अस्सी बचेगा, दो इधर इंटू में था ना, टू एक्स हुआ तो दो इधर इंटू में था, इधर आएगा तो डिवाइड में, तो दो से भागा देंगे अस्सी में चालीस बचेगा, अर्थात एक्स बराबर चालीस, तो पहला संख्या तो आपका चालीस हो जाएगा।
दूसरी संख्या माने थे ना, तो दूसरी संख्या तो आपका यहाँ पे चालीस हो जाएगा, दूसरी संख्या चालीस, और जो पहली संख्या है एक्स प्लस पंद्रह था चालीस, एक्स का वैल्यू है तो चालीस प्लस पंद्रह आपका पचपन हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे चौथा नंबर क्वेश्चन है, तीन लगातार पूर्णांकों का योग। लगातार का मतलब जैसे एक दो तीन चार, तो एक एक बढ़ते जाता है लगातार में, ठीक है। तो अगर हमने तीनों पूर्णांक तो पता ही नहीं है कौन सा पूर्णांक मिलकर इक्यावन बनेगा। सपोज पहला पूर्णांक अगर एक्स मानेंगे तो लगातार है तो अगला एक्स प्लस वन होगा, अगला एक्स प्लस वन से भी वन होगा, है ना, इस प्रकार से होगा, अर्थात x plus one x plus two होगा, सभी में एक एक बढ़ जाएंगे। तो इस प्रकार से होगा, क्योंकि लगातार में ऐसे एक हुआ, फिर दो हुआ, फिर तीन हुआ, इसमें एक बढ़ा, ठीक है, फिर इस एक को देखें तो इसमें दो बढ़ा, एक में तब ये तीन हुआ, ठीक है ना। तो इस प्रकार से होता है। तो हमें अगर माना पहले पूर्णांक x है तो दूसरी पूर्णांक x प्लस वन होगा, क्योंकि अगला इसका x प्लस वन होगा, फिर इसका अगला तो इसमें भी वन होगा, x प्लस वन में भी वन होगा तभी होगा, तो ये x प्लस टू होगा। अब तीनों पूर्णांक का योग बोल रहा है प्रश्न से कि इक्यावन है, तो तीनों पूर्णांक अर्थात x प्लस में x प्लस वन और प्लस में x प्लस टू, हम यहाँ पे घेर भी सकते हैं इस प्रकार से, क्योंकि ये अलग और ये अलग है। चूँकि प्लस है इसलिए हम लोग घेरा नहीं, माइनस होता तो घेरते, क्योंकि प्लस में चिन्ह से गुना होता तो उतना ही रहता है प्लस ही। तो अब यहाँ पे x x थ्री एक्स हो गया और टू वन थ्री हो गया, ठीक है। तो थ्री एक्स यहाँ पे प्लस थ्री में इधर इधर आएगा तो माइनस में थ्री होगा, तो इक्यावन में से तीन जाएगा तो अड़तालीस बचेगा, थ्री इधर इंटू में था तो इधर आया डिवाइड में हो गया, तीन से हम अगर अड़तालीस में डिवाइड देंगे तो सोलह तीन अड़तालीस होता है, एक्स बराबर सोलह हो जाएगा। तो आपका आंसर कितना कितना हो जाएगा, तो एक्स बराबर सोलह हो गया। यहाँ पे पहले पूर्णांक आप नीचे लिख लीजिएगा, पहले पूर्णांक बराबर सोलह, ठीक है, और दूसरी पूर्णांक बराबर हो जाएगा सोलह एक सत्रह, ठीक है, तो सत्रह और तीसरी पूर्णांक यानी सोलह और दो अठारह, यानी सोलह सत्रह अठारह। फाइव नंबर क्वेश्चन में बोला कि आठ के तीन लगातार गुणजों का योग इतना है। अब गुणज मतलब क्या होता है, जैसे आठ हुआ, आठ दूनी सोलह हुआ, आठ तिया चौबीस हुआ, आठ चौ बत्तीस हुआ, अर्थात सभी में आठ आठ अगर हम जोड़ते जाएं, ठीक है, या फिर इसी प्रकार से टेबल पढ़ते जाएं, या फिर जितना भी अनंत तक अगर हम आठ आठ जोड़ते जाएं तो ये सभी सोलह हुआ, चौबीस हुआ, बत्तीस और जो भी आगे आएगा वो सभी गुणज होता है। तो इसका मतलब ये हुआ जो भी गुणज आठ का होगा उसका मतलब ये हुआ कि उसमें आठ आठ जुटा हुआ रहेगा, ठीक है, इस प्रकार से। तो अगर हमने यहाँ पे आठ के तीन लगातार गुणज तो हमें पता नहीं है, तो अगर हम लोग पहला अगर एक्स होगा तो अगला एक्स प्लस एट होगा, ठीक है, और जो अगला होगा उसमें भी एक्स प्लस आठ में भी आठ जुटेगा तो एक्स प्लस सोलह होगा, ठीक है, तो इस प्रकार से होगा। तो आठ के तीन लगातार गुणजों का योग दिया हुआ है, तो हमने पता नहीं, तो माना आठ के पहले गुणज जो है वो एक्स है, तो अगर एक्स है ये पहला तो अगला में भी आठ जुटा हुआ रहेगा, तो एक्स प्लस आठ होगा। अब फिर एक्स एक्स प्लस आठ में एक और आठ जुटेगा अर्थात एक्स प्लस सोलह होगा, यानी ये तीनों हमको पता हो गया। प्रश्न से बोल रहा है तीनों गुणजों का जो योग है आठ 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 अर्थात आठ सौ अठासी है। तो प्रश्न से आपका यहाँ पे पहला गुणज, दूसरा गुणज, तीसरा गुणज, तीनों का योग आपका यहाँ पे इतना दिया हुआ है। ये इक्वेशन बना, हमें x का वैल्यू निकालना है। तो यहाँ पे x x x three x हो गया और सोलह आठ चौबीस होता है, चौबीस इधर प्लस में इधर आएगा तो माइनस में हो गया, और चौबीस घटाने के बाद यहाँ पे आठ सौ चौंसठ बचता है। इधर इंटू में था ना, इधर डिवाइड में आया तो तीन से में डिवाइड देंगे तो तीन दूनी छः, बाकी में यहाँ पे दो बचेगा, दो छः छब्बीस होगा तो तीन आठ चौबीस, बाकी में दो, फिर दो और चार चौबीस होगा तो तीन आठ चौबीस अर्थात दो सौ अट्ठासी आएगा, तो x बराबर दो सौ अट्ठासी होगा। तो अगला इस इसका जैसे x बराबर ये होता पहले गुना तो हमारा पता हो गया दो सौ अट्ठासी होगा, तो अगला दो सौ अट्ठासी प्लस दो आठ होगा, यानी आपको ऐसे इस प्रकार से लिखना क्वेश्चन में जैसे माने तो आठ के पहले गुणज बराबर x, ठीक है, आठ के पहले गुणज बराबर जो भी है वो लिख लेना है, x बराबर है तो x बराबर जितना है दो सौ अट्ठासी तो अट्ठासी। फिर दूसरी गुणज उसी प्रकार से लिखना है तो दो सौ अट्ठासी प्लस आठ है तो आठ लिखना है, फिर अगला में दो सौ अट्ठासी प्लस सोलह होगा तो सोलह। इस प्रकार से आपका यहाँ पे दो सौ अट्ठासी में आठ जुटेगा तो दो सौ छियानवे, दो सौ छियानवे में फिर से आठ जोड़ना है क्योंकि दो सौ छियानवे में आठ ही जुटेगा ना, दो सौ अट्ठासी में सोलह जुटता है, दो सौ अट्ठासी छियानवे में अभी आठ जोड़ेंगे तो तीन सौ चार, यानी ये तीनों लगातार गुणज हुआ। अब यहाँ पे सिक्स नंबर क्वेश्चन हुआ कि तीन लगातार पूर्णांक बढ़ते क्रम, तीन लगातार पूर्णांक बढ़ते क्रम में लेकर उन्हें क्रमशः का मतलब होता है दो पहले के लिए होगा, तीन दूसरा के लिए होगा और चार तीसरा के लिए होगा, क्रमशः का मतलब यही होता है। तो यहाँ पे तीन लगातार हुआ, जैसे पहला को अगर हमने एक्स माना तो दूसरा हो जाएगा एक्स प्लस वन, तीसरा हो जाएगा एक्स प्लस टू, ठीक है ना, क्योंकि लगातार है। और इसमें बोल रहा है उन्हें क्रमशः दो तीन चार से गुना करेंगे, क्रमशः का मतलब दो से हम लोग इसमें गुना करेंगे, तीन से इसमें गुना करेंगे और चार से इसमें गुना करेंगे, ठीक है। जब गुना करके इसका योग करेंगे ना आपस में, ये दोनों गुना करके इसका इससे गुना करके इससे गुना करके आपस में सभी को जोड़ेंगे तो हमें क्या मिलता है, तो सभी को आपस में जोड़ने पर योगफल जो हमारा चौहत्तर प्राप्त होता है। तो तीन पूर्णांक ज्ञात करना है, तो सबसे पहले हम लोगों ने माना कि पहला पूर्णांक एक्स है तो दूसरा एक्स प्लस वन होगा क्योंकि क्रम में है, लगातार है ना, और अगला हो जाएगा इसमें भी वन जुटेगा तो एक्स प्लस टू हो जाएगा। प्रश्न से बोल रहा है दोनों में गुना करने, दोनों में दो तीन चार से गुना करेंगे, क्रमशः बोल रहा है, तो दो से इसमें गुना होगा, तीन से इसमें गुना होगा और चार से इसमें गुना होगा तीसरा वाले पूर्णांक में। तो इसको गुना करने के बाद आपस में अगर हम जोड़ेंगे तो हमारा चौहत्तर प्राप्त होता है, ये इक्वेशन बना। अब यहाँ पे टू से गुना होगा टू एक्स हो जाएगा, तीन से इसमें गुना होगा, फिर इसमें गुना होगा, ठीक है ना, तो थ्री एक्स और प्लस में थ्री का ही थ्री, फिर इसमें चार एक्स और चार दूनी आठ होगा। अब यहाँ पे तीन एक्स तीन दो एक्स तीन एक्स पाँच एक्स चार नौ एक्स हो गया और यहाँ पे आठ तीन ग्यारह हो गया। तो इधर तो ग्यारह प्लस में ही रहता है तो हमने डायरेक्ट इधर माइनस में भेज दिया, ठीक है। यहाँ पे नाइन एक्स हुआ, ग्यारह माइनस में आया, ग्यारह घटाएंगे चौहत्तर में से तो तिरसठ बच जाएगा, नौ इधर इंटू में इधर आएगा डिवाइड में तो नौ सते तिरसठ अर्थात एक्स बराबर सात हो गया। यानी पहले पूर्णांक अगर सात होगा तो यहाँ पे लिख दीजिएगा आप लोग नीचे में कि पहले पूर्णांक बराबर सात, ठीक है। तो आपका दूसरी जो पूर्णांक होगा वो होगा सात प्लस एक आठ और तीसरी पूर्णांक जो हो जाएगा वो हो जाएगा नौ, ठीक है। तो इस प्रकार से हो जाएगा। अब हम लोग सेवन नंबर क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे तो यदि ग्यारह के तीन लगातार गुणजों का योग, ग्यारह का लगातार मतलब ग्यारह अगला बाईस होगा, ग्यारह तिया तैंतीस हो जाएगा, फिर चौवालीस, यानी ग्यारह ग्यारह ऐसे बढ़ते रहेगा तो ग्यारह का गुणज हुआ, ठीक है। तो हमें तो पता नहीं यहाँ पे ग्यारह के तीन लगातार गुणज, लेकिन पता है ग्यारह में ग्यारह ग्यारह ऐड होता रहेगा जो भी गुणज रहेगा। तो पहला को अगर एक्स मानेंगे तो अगला एक्स प्लस ग्यारह होगा, फिर अगला उसमें एक्स प्लस ग्यारह में भी ग्यारह होगा, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोगों माना ग्यारह के पहले गुणज एक्स है और दूसरे गुणज एक्स प्लस ग्यारह होगा, तीसरे एक्स प्लस बाईस होगा क्योंकि एक्स प्लस ग्यारह में भी ग्यारह ऐड होगा। अब यहाँ पे प्रश्न से बोल रहा है कि तीनों लगातार गुणजों का योग तीन सौ तिरसठ है, तो तीनों लगातार गुणजों का योग प्रश्न से एक्स और एक्स प्लस ग्यारह एक्स प्लस बाईस तीनों को अगर ऐड करेंगे तो तीन सौ तिरसठ हमने ऐसा इक्वेशन बनाया। अब एक्स का वैल्यू निकालना है तो हमें x x x three x हो गया और बाईस ग्यारह तैंतीस होता है, तैंतीस इधर प्लस में इधर आएगा तो इंटू सॉरी प्लस में तो इधर आएगा माइनस में होगा, और इधर तीन सौ तिरसठ में से माइनस घटाएंगे तैंतीस तो यहाँ पे तीन सौ तीस आएगा, थ्री इधर इंटू में इधर आएगा डिवाइड में होगा तो तेरह ग्यारह या तैंतीस अर्थात एक सौ दस, एक्स बराबर एक सौ दस है। तो यहाँ पे आपका पहले गुना तो आपको नीचे लिख लेना बढ़िया से, पहले गुना बराबर इतना एक्स बराबर एक सौ दस, तो दूसरे गुना जिसमें भी ग्यारह जुटेगा, यहाँ पे हमने डायरेक्ट लिखा है एक सौ दस में ग्यारह जोड़ेंगे एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस में ग्यारह जोड़ेंगे एक सौ बत्तीस, तो ये तीनों आपका आंसर होगा। अब यहाँ पे एट नंबर क्वेश्चन है, दो पूर्णांक संख्याओं का अंतर छियासठ है, तो दो पूर्णांक संख्याओं का अंतर छियासठ है, यदि उनमें उनमें दो अनुपात पाँच का अनुपात है तो वे संख्याएं, मतलब ये जो दो भी है ना, दो संख्या है उसका जो दिया हुआ अंतर वो छियासठ दिया हुआ है, लेकिन इसका और इसका अनुपात दिया हुआ है दो अनुपात पाँच। हमने पीछे भी बताया था अनुपात का मतलब क्या होता है, इस दोनों जो भी संख्या होगा ना, इस दोनों संख्या को छोटा करके जो भी आया होगा ना वो दो बटे पाँच आया होगा, यानी इससे पहले इसमें कुछ गुना रहा होगा, इसमें भी कुछ गुना गुणांक रहा होगा जिसको यहाँ पे भागा देकर ये आया है, ठीक है। जैसे हम लोग इसी को x मानेंगे, ठीक है ना, इसी को x मानेंगे। अभी जैसे हम एक एग्जांपल लेते हैं यहाँ भी, जैसे कि यहाँ पे हम अगर एट सिक्स ले लें, एट ले लें, तो यहाँ पे थ्री टू जा सिक्स और फोर टू जा एट, ये सबसे सरलतम रूप हुआ, अभी ये कट नहीं सकता, तो ये हो गया तीन अनुपात फोर।
यहाँ पे तो ये तीन अनुपात फोर हुआ, लेकिन एक्चुअली में ये संख्या ये है सिक्स बटा एट है, इसको हमने ऐसे करके ये अनुपात में है, तो ये हमारा भी क्वेश्चन में भी इसी प्रकार से अनुपात दिया हुआ है, थ्री अनुपात फोर जैसे टू अनुपात फाइव है, उसमें कुछ रहा होगा पहले इस प्रकार से, तो उसमें इसमें देखिए इसका गुणांक टू होगा, थ्री टू जा सिक्स, पहले सिक्स था तो इसमें गुणांक टू होगा और इसमें भी टू ही होगा, फोर टू जा एट, यानी दो गुणांक है इसमें, ठीक है। लेकिन हमको पता नहीं इसमें कौन सा गुणांक नहीं, तो संख्या पता होता है तो हमें पता होता है, तो इसी गुणांक को हम लोग एक्स मानते हैं, ठीक है। तो अगर एक्स मानेंगे तो इसमें गुणांक है एक्स, तो टू और थ्री, थ्री टू जा सिक्स, जैसे कि इसको एक्स मानेंगे तो three into x three x होगा। तो इसी प्रकार से हम लोग माना अनुपातिक गुणांक एक्स है, तो पहले पूर्णांक जो हो जाएगा वो टू एक्स हो जाएगा, ठीक है, और दूसरी पूर्णांक हो जाएगा फाइव एक्स, और ये दोनों अब हो गए संख्या एक्चुअली, क्योंकि एक्स जो गुणांक हमने मान लिया, ये जो भी पहले था ना two x plus five x, अभी संख्या होगा तो ये इसका एकदम जो भी फाइनली मान हुआ वो, वो यहाँ पे होगा, ठीक है। तो इसको एक्स एक्स काट कर दो अनुपात पाँच है, तो ये कुछ था एक्स कुछ था, ठीक है। जैसे यहाँ पे अभी आएगा तो हम अच्छे से क्लियर करेंगे। यहाँ पे इस प्रकार से संख्या हो गया। अब यहाँ पे बोला प्रश्न से दोनों संख्याओं का अंतर छियासठ है, तो ठीक है, दोनों यानी पाँच एक्स में से माइनस घटाएंगे, अंतर करेंगे तो छियासठ आएगा। ये इक्वेशन बनाया, यहाँ पे थ्री एक्स बचा तो थ्री इधर इंटू में है ना, तो इधर आएगा तो डिवाइड में, अर्थात छियासठ में थ्री से डिवाइड करेंगे तो बाईस या छियासठ होता है, तो बाईस आएगा, तो एक्स बराबर बाईस आ गया। तो एक्स बराबर बाईस आ गया, मतलब ये देखिए यहाँ पे जो दो अनुपात पाँच था उसमें बाईस गुणांक था, ठीक है, बाईस गुणांक था, मतलब बाईस दूनी चौवालीस और बाईस पच्चीस दहोतल से ऐसा था, इसको छोटा किया गया था, ठीक है, यानी कि बाईस से इसमें भागा दिया गया था और बाईस से इसमें भागा दिया गया था, तो ये दो बटा पाँच आ गया था, ये अनुपात था और इसी बाईस को हमें ढूंढना था, एक्स माने थे इसी को, तो ये हो गया। तो यहाँ पे बाईस दूनी चौवालीस और बाईस पच्चीस दो तल से दूसरी संख्या आ गया। अब ये नाइन नंबर क्वेश्चन में एक परिमेय संख्या को पाँच बटे दो से गुना करें। अब परिमेय संख्या पता नहीं, लेकिन एक परिमेय संख्या बोला उसको हम लोग एक्स मानेंगे, तो एक्स को अर्थात एक परिमेय संख्या को पाँच बटे दो से अगर गुना करें कर आ, कर दो बटे तीन जोड़ने जोड़ने पर, अब इसको गुना करने पर जो भी आएगा उसमें दो बटे तीन जोड़ने पर माइनस सात बटे माइनस सात बटे बारह प्राप्त होता है। तो काफ़ी इजी है इस प्रकार से इक्वेशन बनाना। माना कि वह संख्या एक्स यानी वह परिमेय संख्या एक्स, तो प्रश्न से बोल रहा है कि परिमेय संख्या में अर्थात एक्स में पाँच बटे दो से गुना कर गुना कर दो बटे तीन हम लोग अगर जोड़ते हैं तो माइनस सात बटे बारह प्राप्त होता है। इक्वेशन इजली बन गया। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले यहाँ पे प्लस में इधर आएगा तो ये माइनस में हो गया। अब यहाँ पे बचा सिर्फ पाँच एक्स बटा में टू, इधर हम लोग बारह तेरह बारह तीन का एलसीएम लेंगे तो बारह ही आएगा, बारह वन जा बारह तो माइनस सेवन वन जा माइनस सेवन ही होगा, और थ्री फोर तीन चौ बारह तो चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, यहाँ पे माइनस तो माइनस, अब देखिए दोनों माइनस में तो दोनों माइनस में एक ही होंगे ना, माइनस आठ रुपया माइनस सात रुपया अर्थात माइनस पंद्रह रुपया ये दोनों ऐड हो गए और नीचे में बारह, इसको छोटा करेंगे तो पंतिया पंद्रह और चरतिया बारह, पंतिया पंद्रह और चरतिया बारह, ये सेम बार में कट जाता है, यानी माइनस पाँच बटे चार फाइनली इसका आया। और यहाँ पे फाइव एक्स बटा टू अब बराबर माइनस पाँच बटे चार आया। अब यहाँ पे टू इधर डिवाइड में है तो इधर आया तो इंटू में यहाँ पे देखिए हो गया है, और यहाँ पे दो दूनी चार भी काट सकते हैं या फिर कोई दिक्कत नहीं है बाद में काटेंगे। तो यहाँ पे पाँच दूनी दस हो गया, माइनस दस बटे चार है, पाँच इधर इंटू में इधर आया तो डिवाइड में हो गया, तो डिवाइड में हो गया तो अब यहाँ पे पाँच दूनी दस काट दिए तो माइनस ऊपर में दो और नीचे में चार। अब दो चार भी कटेगा तो दो दूनी चार ऊपर में एक और नीचे में दो बचेगा, माइनस वन बटे टू आपका ये आंसर होगा। अब यहाँ पे उन्नीस नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि दो अंकों वाली एक संख्या के दोनों अंकों में तीन का अंतर है। मतलब सपोज कोई संख्या है दो अंकों वाली, अर्थात एक दहाई है और एक इकाई है, ठीक है, एक दहाई है और एक इकाई है, लेकिन दोनों संख्या को आपस में जो अंतर है वो तीन का है। तो मतलब अगर ये एक्स होगा तो ये एक्स प्लस थ्री होगा, ठीक है, एक्स प्लस थ्री होगा तभी तो मतलब जो भी आगे होगा यहाँ पे उससे ये तीन ज़्यादा होगा तभी तो हम घटाएंगे तो तीन आएगा अंतर। जैसे कि एग्जांपल ले लें तो अगर यहाँ पे नौ होगा तो यहाँ पे छः होगा, तभी तो नौ में से छः घटेगा तो तीन आएगा। तो यहाँ पे छः है तो ये छः, ये जो नौ है छः से तीन अधिक है तभी तीन का अंतर हो रहा है। तो उसी प्रकार से अगर इकाई में एक्स रहेगा तो अगला जो होगा वो एक्स प्लस थ्री होगा, ठीक है। तो यहाँ पे माना इकाई का अंक जो है वो एक्स है तो दहाई का जो अंक होगा वो एक्स प्लस थ्री होगा, क्योंकि इकाई यहाँ दहाई यहाँ, तो ये तीन इससे अधिक होगा, ये तीन अधिक होगा इधर, तो दहाई का अंक एक्स प्लस थ्री। तो जो संख्या होगा वो चूँकि एक्स प्लस थ्री दहाई में है तो वो दस से गुना होगा ना उसमें। जैसे कि अगर पैंसठ लिखते हैं तो छः गुना दस क्योंकि दहाई में है, और प्लस में पाँच गुना वन यानी पाँच ही लिखते हैं इकाई में है, तो इस प्रकार से लिखते हैं। तो इसी प्रकार से हम लोग यहाँ भी लिखेंगे, दहाई में तो दस से गुना और प्लस इकाई में है तो एक से गुना, अर्थात ऐसे ही रहेगा। अब यहाँ पे दस एक्स और दस तिया तीस यानी दस एक्स प्लस तीस और प्लस में ये इकाई एक्स। अब दस एक्स और एक एक्स ग्यारह एक्स प्लस में तीस, ये आपका संख्या बना। अब यहाँ पे क्वेश्चन में बोल रहा है ना कि इस संख्या में, इस संख्या में, इस संख्या में जो अभी संख्या है ना यहाँ पे, यानी ये अर्थात ये जो संख्या है ग्यारह एक्स प्लस थ्री तीस, इस संख्या में इसके अंकों को बदलकर जो प्राप्त संख्या को जोड़ने पर हमें एक सौ तैंतालीस मिलता है। अर्थात इस संख्या जो है, ये संख्या है ना, इसको अगर हम बदल दें अर्थात जो इकाई था उसको दहाई कर दे, जो दहाई था उसको इकाई कर देंगे ना, और करने पर अगर इसमें हम उसको ऐड करेंगे तो हमें 143 प्राप्त होता है। तो संख्या ज्ञात करना है, तो सिंपल हम लोग संख्या को बदलेंगे तो संख्या के अंकों को बदलने पर, यानी इकाई के स्थान पे तो एक्स था, ये अब आ गया दहाई के स्थान पे एक्स गुना दस, और दहाई के स्थान पे एक्स प्लस थ्री था, वो आ गया इकाई के स्थान पे, ठीक है। यहाँ पे से भी देख सकते हैं आपका। तो अब ये ऐसा हो गया, तो ये आपका संख्या जो बनेगा वो बनेगा ये ना संख्या, एक संख्या है तो ये दस एक्स और प्लस में ए एक्स, तो ग्यारह एक्स और प्लस में ये थ्री। अब प्रश्न से बोल रहा है कि वो दोनों को ऐड करेंगे इसमें, और इसको बदलने पर दोनों को जब हम लोग ऐड करेंगे तो हमें 143 मिलेगा। अर्थात ये था संख्या और उसको ऐसे बदलने पर दोनों को जब ऐड करेंगे ना तो हमें 143 मिलेगा। तो ऐसा बोल रहा है क्वेश्चन में। तो यहाँ पे ग्यारह ग्यारह एक्स बाईस एक्स हो गया और तीस और दस तैंतीस इधर प्लस में इधर आएगा तो माइनस में हुआ, और यहाँ पे 143 में से 33 घटेगा तो 110 बचेगा, 22 इधर इंटू में इधर आएगा डिवाइड में होगा तो 22 से दहोतल बाईस पच्चीस दहोतल से होता है, वैसे ग्यारह दूनी बाईस काटेंगे और ऊपर एक शून्य और एक बचेगा तो दस है, दो पच्चीस दस, ऐसे भी कर सकते हैं। तो एक्स बराबर पाँच ही आएगा, तो इकाई का अंक होगा एक्स बराबर पाँच, दहाई का अंक एक्स प्लस थ्री था अर्थात पाँच तीन आठ, अर्थात जो संख्या होगा पचासी होगा, तो तीन अधिक है ना, दोनों के बीच में अंतर तीन ही है। तो ये वीडियो काफ़ी यहाँ पे दो ही क्वेश्चन देखे, क्योंकि यहाँ पे अठारह नंबर क्वेश्चन में ही बहुत सारे क्वेश्चन थे। तो उम्मीद करते इतना क्लियर हो गया होगा, और चैनल पर नए तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने दोस्तों को जरूर से शेयर करिएगा, और जो भी आपका सवाल क्वेश्चन हो वो आप कमेंट में कर सकते हैं, और आप अपने दोस्तों को ज़रूर से शेयर करें। तो चलिए मिलता है आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।